नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आसी सवर आप देख रहे हैं लर्ण वेल चैनल दोस्तों आज मैं आपके लिए लेका है वहत ही खास एक्सेल टू टैली मास्टर्स इसमें आपको सारे सारे मास्टर्स आपके इंपोर्ट हो जाएंगे और अगर आपको अपडेट भी करने हैं और नई एंटरी च्झा भी इंपोर्ट कर सकते हैं तो हुआ है चले देख्ते हैं कैसे क्या एंटリ होती है इसमें आपका लेजर मास्टर में लेजर शास्टर में आप इसमें opening balance का भी डिटेल आप डाल सकते हैं हैं पर आपको reference वाले सीट दे दी गई है कि इसमें आपके में कॉंस में कितने इन्वाइज का उप्टेट कर सकते हैं और नए आइटम नए लेजर भी आपप क्रेट कर सकते हैं और शाथ में आपका स्टॉक आइटम में बहुत इच्छी चीजे से ओन्डियों और मल्टिपल गरवय। और से नग एक ओपनिंग में आपके कितने गोडाउंस में माटेरियल है और कितने बैसेज के साथ में है वो भी आप डाल सकते हैं और वाकी MRP रेट उसका और इसमें आपको पार्ट नंबर और एलियाज भी मिल जाता है और GST डिटेल बाकी चीजे तो चलिए इंपोर्ट करके देखते हैं एक एक करके फिर बाकी टैली में बाकी डिटेल चेक कर लेंगे तो अभी मैं आपको दिखा देता हूं पहले स्टॉक आइटम मास्टर यहां तो चलिए इंपोर्ट करते हैं पहले तो सबसे पहले हमें एंट्री जनरेट करनी पड़ती है तो अभी जैसे मेरा साप्ट्यूर यहां पर है तो यहीं पर एंट्री जनरेट होके आएगी तो इसमें कुछ नहीं करना है मैं यहां पर जनरेट पर क्लिक करूँगा यहां पर GST टाइफ है और GST नंबर और यहां पर आपका ग्रूप अपने हिसाब से आपने जो भी create करके रखा होगा वो ग्रूप का नेम आप यहां पर copy paste कर सकते हैं और यहां पर opening detail डालने के लिए मिल जाता है आपको belowize detail आप yes no कर सकते है credit period आप सेट कर सकते हैं तो आपका credit limit भी सेट कर सकते हैं उसके लाओं आप लेजर के लिए note और उसके लिए description भी आप रख सकते हैं उसके बाद फिर आपका इंट्रेस्ट रेट यहां पर आ जाता है कि आपको 30 डेज या 65 डेज या 365 डेज के लिए यहां पर आपको 5 परसेंट या 3 परसेंट या इतने भी इंट्रेस्ट रेट आपको डालने वह आप डाल सकते हैं फिर हमारा contact detail में आपका contact person phone number mobile number email id यह सारे details आ जाते हैं और interest calculation से related भी यहां पर कुछ settings हैं जो आप कर सकते हैं एडवांस इंट्रेस्ट calculation अगर आप यूज करते हैं तो तो और उसके बाद फिर लास्ट में हमारा TDS से related detail आप यहां पर pen number account number ओगर डाल सकते हैं और bank से related detail आपको TDS और bank से related detail यहां पर आपको लास्ट में यहीं मिल जाता है तो एंट्री जन्रेट करते हैं जिससे हमको और ज्यादा clear हो जाएगा तो यहां पर मैं generate पर क्लिक करता हूं यहां पर आपकी master file generate होके आप देख सकते हैं आगे तो अब यहां पर master file आगे इसको हमें टैली में लेके जाना रहेगा तो इसको आप internet explorer open कर लिजिए या तो आप यहां पर इसके property जाके इस पर right click करेंगे आप property जाएंगे और security से भी आप इसका path copy कर सकते हैं select करेंगे और control c करके copy कर लिजिए और यहां पर tally में चलते हैं यहां पर import of data में जाएंगे और यहां पर फिर हमारा आ जाता है master's यहां पर हम path को paste करेंगे अब उसके second option में आपको आप देख सकते हैं यहां पर और modified with new data करने से पुराने वाले को update कर देगा और नए जो होंगे वो भी create कर देगा और सबसे पहले आप्शन है combine opening balance अगर आपको opening balance merge करना है तो इस option को चूझ करिए अधर वाई सबसे अच्छा option modified with new data है आप सारा data फिल करिए modified with new data कर दीजिए आपका जो पुराने होंगे वो भी update हो जाएंगे नए के हिसाब से और आपका नया भी create हो जाएगा तो हम लोग यह चूझ करते है modified with new data और इंटर कर देते हैं हमारे master जो है उनकी इंपोर्ट हो गया लेजर मास्टर चल के देखते एक बार तो अभी जैसे फर्स्ट वाले को देखते कौन सा था लेजर अमन ट्रेडर्स करके है अमन ट्रेडर्स का लेजर चेक करते हैं यहाँ पर हाँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अमन ट्रेडर्स का लेजर हमारा create हो गया यहाँ पर description नेम आ गया उसके लिए notes जो हमने लिखेत हो आ गये और यहाँ पर हमारा maintain bill wise detail enable हो गया 30 days credit period आ गया है और आपका credit limit हुई यहाँ पर आपकी सेट हो गई है और उसके बाद फिर हमारा यहाँ पर आ जाता है post data transaction अगर आपके कुछ है जो आप enable करते हैं तो वह भी हमारा यहाँ पर आ जाता है credit limit के लिए अब उसके आद फिर हमारा cost center अगर आप enable करके वहाँ पर applicable करके रखेंगे वह सारा चीज यहाँ पर आपको दिखने लगए वह सभी details आ जाएंगे interest calculation से related और यहाँ पर आपका address आ गया और next है हमारा phone number mobile number email ID यह सारी चीज़े update हो गई और फिर हमारा pen number और GST number भी यहाँ पर आपको update होके बिलकुर एकदम मिल जाता है तो दोस्तों इसमें आपको सार opening balance लाक में opening balance के अंदर में आप चाहें तो यहाँ पर विलोईज डिटेल डाल सकते हैं जो हमने यह वाली सीट में विलोईज डिटेल रिफरेंस वाली सीट में हमने फिल करके रखा हुआ है कि आपके यह 3 नंबर पर जो लेजर्स है उसमें जैसे यह 3 नंबर पर हमारा ए 3 नंबर पर जो लेजर्स है उसमें कौन से डिटेल जाएंगे और फिर हमारा ए 5 में कौन से डिटेल जाने है यह बिलोईज डिटेल आप इसको भी साथ में फिल कर सकते हैं तो उसमें बिलोईज डिटे ऐपको एक मेरा यह आइटम हो गया मैंने यहां से यहां तक लिख के रखा हुआ है चार बार क्योंकि हमारा यह गोडाउन और उसके डिटेल है वो मेरे चार बैश डिटेल थे जो चार मेरे गोडाउन में गये यहां पे अलग गोडाउन आप डाल सकते हैं यहां पे आपके रेट अलग हो सकते हैं कि मेरा यह बैश नंबर इस रेट से आया था मटेरियल यह इसका एमाउंट है मतलब फुल डिटेल के साथ में आप ओपनिंग वैलेंस इसमें डाल सकते हैं और आपका बाकी चीजें है ही इसमें तो इसको भी इंपोर्ट करते हैं और फिर चल के देखेंगे तुसेम इसको भी जनरेट पर क्लिक करना है और यहां पर आपकी फाइल जो है वो जनरेट होके आ जाएगी तो यहां जनरेट पर क्लिक करते हैं और हमारा यहां पर स्टॉप करके क्रियेट हो गया चलते हैं वापस टैली में और यहां पर इंपोर्ट डेटा में और यहां पर मास्टर्स में चलते हैं अब मुझे यहाँ पर पत्तो हमारा वही रहेगा कि और नाम बस चेंज हुआ है तो मैं यहाँ पर स्टॉप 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 डाट एक्सेमल कर देता हूं अब इंटर करते हैं और यहाँ पर भी सेम वही प्रोसेजर आपका यहाँ भी लागू होता है अगर आप modified with new data करेंगे तो आपके पुराने वाले भी अगर कुछ है अबंडेक करने हैं तो फो वही अबडेक हो जाएंगी तो ब्यक्रेट कर देते हैं तो इंटर करने से कमारा je entry import हो गया अब चले के चեक मारे को आप यह सारे हमारे feed आए इसलिए यहाँ पे इतने सार इसलिए आपको दिख रहे है क्योंकि elias भी है इसमें और आपके part number भी है तो यह जो मैंने डाल के रखता है part number का detail है यह इससा करीत कर आप चाहे तो part number लियाज छोड़ सकते हैं जो detail आपको fill करना है वो detail आपको fill कर सकते हैं तो आप यहां पे अंदर में जाक देखेंगे आपका नबर आ गया इलिया इसका आ गया यहां पर आंडर आपको क्वान सा गीरnd में रखना है आ reduce कि रखेशदीः दिटेल में आप है क्या परेट करेठीचे व सारी नाटी यहाँ से Urmeं यहाँ प्रतक Talk का ओपनिंग आ जाता है लास्ट में और आप अंदर चलके देखेए अब के शयरे लोकेशन जो गोडाउंस थे और सारे बैसे भी आपके यहां पर अलग-अलग दिख जाते हैं आप इसमें जो रेट वहां पर सीट में फिल करेंगो सारे उसी हिसाब से आपको दिख जाते हैं तो दोस्तो यह इस तरीके से आप मास्टर्स जो है वह अगर आपको अब्डेट क कर सकते हैं नए मास्टर्स आपको क्रिएट करने हैं तो नए मास्टर्स भी आप क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही वड़ियां फाइल है मैं इसका लिंक दे रहा हूं आपको डाउनलोड करने के लिए बिलकुल आप डाउनलोड कर सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट व